नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sanawal EduTech यूट्यूब चैनल। दोस्तों बात करेंगे आज B A, M A और B.Ed Result के भी बारे में हम चर्चा करने वाले हैं कि कल कौन-कौन से रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर कर सकती है और कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी कौन सा रिजल्ट डिक्लेयर करने वाले हैं। तो एक एक यूनिवर्सिटी के बारे में हम बताने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे राजस्थान यूनिवर्सिटी। राजस्थान यूनिवर्सिटी ने लगभग यूजी के रिजल्ट जारी कर दिए हैं, पीजी के रिजल्ट, कुछ रिजल्ट अभी बाकी है जो एमए, एमएससी, एमकॉम के जो प्रीवियस ईयर और फाइनल रिजल्ट, तो इनके रिजल्ट कल आपको कुछ रिजल्ट और देखने के लिए मिलने वाला है। साथ साथ बात करें राजस्थान यूनिवर्सिटी B.Ed Result, दोस्तों बीएड की एग्जाम अभी चल रही है तो B.Ed Result अभी आना इम्पॉसिबल है, यानी कि अभी जारी नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट मंथ में Rajasthan university B.Ed Result declare करने वाली, वो भी आपका जल्द ही डिक्लेयर करने वाली है। उसके बाद हम बात करें दूसरी यूनिवर्सिटी के बारे में, एमजीएससी। तो एमजीएससी के लगभग यूजी और पीजी के कंप्लीट रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर हो चुके हैं। बात करें B.Ed Result, क्योंकि एमजीएससी के B.Ed, B.Ed के जो एग्जाम है, चाहे दो वर्ष हो चाहे चार वर्ष हो, इनकी एग्जाम बहुत देर, बहुत दिन हो चुकी हैं, एग्जाम भी हो चुके हैं। तो इन यूनिवर्सिटी के यानी कि एमजी यूनिवर्सिटी का B.Ed Result आपका इसी वीक में देखने के लिए मिलने वाला है एमजीएससी की तरफ से। ओके, बात करें जेएनयू, तो जेएनयू में भी यूजी और पीजी के रिजल्ट आ चुके हैं। जोधपुर यूनिवर्सिटी, तो बीएड के रिजल्ट जेएनयू के भी बाकी है, इसके रिजल्ट भी आपको इस वीक में ही देखने के लिए मिल सकते हैं जेएनयू की। ओके, बात करें नेक्स्ट यूनिवर्सिटी आती है कोटा यूनिवर्सिटी। तो कोटा यूनिवर्सिटी की हम दोस्तों हम बात करें तो BA, BSc, BCom first year second year result बकाया फाइनल का आ चुका है। तो सेकेंड ईयर रिजल्ट है कोटा यूनिवर्सिटी की तरफ से बीकॉम सेकेंड ईयर, वो आपका एक या दो दिन के अंदर जारी किया जाएगा। उसके बाद में बीएससी और बीए का रिजल्ट डिक्लेयर होगा। बात करें एमए, एमएससी, एमकॉम के कुछ रिजल्ट आ चुके हैं, कुछ रिजल्ट आपके इसी वीक में आने की पूरी संभावना है। बीएड के रिजल्ट है नेक्स्ट मंथ में आने वाले हैं कोटा यूनिवर्सिटी की। दोस्तों बात करें एमएलएसयू की तरफ से, तो एमएलएसयू का यूजी का रिजल्ट कंप्लीट आ चुका है, पीजी के भी लगभग कंप्लीट आ चुके हैं, कुछ रह चुके हैं वो भी धीरे धीरे आपके डिक्लेयर होंगे। अब बात करें एमएलएसयू के जो B.Ed Result है, यानी कि जो बीएड फर्स्ट ईयर हो चाहे सेकेंड ईयर हो चाहे चार वर्ष हो, तो उनके रिजल्ट आपके नेक्स्ट मंथ में आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। बांसवाड़ा यूनिवर्सिटी की बात करें तो BA part first year result है दोस्तों कल डिक्लेयर हो सकता है, बहुत बड़ी अपडेट है। साथ साथ जो B.Ed Result है वो भी आपके जल्द डिक्लेयर होने वाले हैं। चार वर्ष एंटी कोर्सेज, कोर्सेज के अंदर फाइनल का रिजल्ट आ चुका है, वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करें एमडीएससी, तो एमडीएससी की बात करें तो बीए थर्ड ईयर का रिजल्ट आ चुका है, बीएससी का भी और बीकॉम का भी। अब फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की एग्जाम चल रहे हैं तो इनका रिजल्ट नेक्स्ट मंथ में आएगा, क्योंकि अभी एग्जाम नेक्स्ट मंथ में भी है, एग्जाम नेक्स्ट मंथ में भी ख़त्म नहीं होने वाली है, तो इनका रिजल्ट थोड़ा लेट आएगा। एमए, एमएससी, एमकॉम का रिजल्ट आपका जल्द डिक्लेयर होने वाला इसी वीक में।
क्योंकि नेक्स्ट दस तारीख को एग्जाम है लेक्चर वाली जो फर्स्ट ग्रेड की है वो एग्जाम, इसलिए M M S C M com का रिजल्ट आपका इसी मंथ में जारी किया जाएगा। बीएड की बात करें तो बीएड का तो अभी टाइम टेबल आया है, तो इसका भी नेक्स्ट मंथ में लास्ट तक रिजल्ट आएगा बीएड वालों का। अब दोस्तों बात करें नेक्स्ट यूनिवर्सिटी आती R R B U, R R B M U जो अलवर यूनिवर्सिटीज़ है। तो अलवर यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो BA part first year second year बकाया, बीएससी और बीकॉम का भी फर्स्ट ईयर रिजल्ट अभी तक डिक्लेयर नहीं है। तो BA part second year result दोस्तों कल डिक्लेयर हो सकता है। ये बहुत बड़ी महत्वपूर्ण अपडेट है कि Alwar university BA part second year result कल जारी किया जा सकता है। उसके बाद में आपकी फर्स्ट ईयर रिजल्ट डिक्लेयर होगी। M A M S C M com के रिजल्ट नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक से स्टार्ट होंगे आना, क्योंकि यूजी के कंप्लीट रिजल्ट के बाद में ही वो आपके नेक्स्ट रिजल्ट आने वाले हैं। बात करें बीएड, तो बीएड की अभी एग्जाम चल रही है दोस्तों, इनका रिजल्ट नेक्स्ट मंथ में आएगा बीएड वालों, क्योंकि अभी एग्जाम ही स्टार्ट हुई है, कईयों की एग्जाम पूरी हुई है, कईयों की नहीं हुई है। ओके, उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट यूनिवर्सिटी है शेखावाटी यूनिवर्सिटी। तो शेखावाटी यूनिवर्सिटी की बात करें तो यूजी के रिजल्ट यहाँ पे आ चुके हैं कंप्लीट, और बीबीए बीसीए जो सेमेस्टर आते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड उनके रिजल्ट अभी तक डिक्लेयर नहीं हुए। M M S C M com का रिजल्ट भी डिक्लेयर नहीं है। और आज मैंने पहले एक वीडियो बना दिया था M M S C M com के लेकर कि जल्द यहाँ पे डिक्लेयर होने वाले हैं, क्योंकि जो छात्र हैं लगातार मांग कर रहे हैं और फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम से पहले पहले आप लोगों का एमए का जो रिजल्ट है वो देखने के लिए आपको मिल जाएगा। उससे पहले एमएससी एमकॉम का रिजल्ट भी यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो बीसीए बीबी का रिजल्ट है वो भी आपका नेक्स्ट मंथ में फर्स्ट वीक में ही डिक्लेयर किया जाएगा। बीएड रिजल्ट है वो नेक्स्ट मंथ में आएगा, इससे पहले आपका डिक्लेयर नहीं होने वाला है। तो बिल्कुल आप नो टेंशन रहिए। जीजीटीयू की बात करें और कई यूनिवर्सिटी जैसे एमजीएससी हो गई, जीजीटीयू हो गई, इनके बीएड के रिजल्ट है वो कल भी आ सकते हैं, सबसे बड़ी अपडेट है। ओके, तो जैसे यहाँ पे कोई भी यूनिवर्सिटी रिजल्ट जारी करेगी तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। बाकी आप सभी छात्र कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आपकी यूनिवर्सिटी कौन से है, आपके कौन से पार्ट है, क्या प्रॉब्लम आ रही है। जो भी प्रॉब्लम आ रही है कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइए, आपका सॉल्यूशन किया जाएगा। Please like share subscribe. Thank you.